Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम दो स्टेट की counseling अपडेट के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले Kerala स्टेट के बारे में बात करेंगे जिसके चॉइस फिलिंग स्टार्ट हो चुके हैं। उसके बाद Karnataka स्टेट के बारे में बात करेंगे जिसका first round का रिपोर्टिंग शेड्यूल आ चुका है और अभी आपको चॉइस एंट्री करना है। तो कौन से कैंडिडेट को कौन सी चॉइस एंट्री करना है उसके बारे में भी इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम Kerala स्टेट के शेड्यूल के बारे में बात कर लेते हैं। तो Kerala स्टेट के जो चॉइस फिलिंग है उसकी लास्ट डेट फिफ्टींथ नवंबर 22 सुबह 10 बजे तक रखी गई है। इसमें आप सुबह 10 बजे तक second राउंड के लिए चॉइस फिल कर सकते हैं। इसके लिए जिन कैंडिडेट को first round में कोई seat नहीं मिली थी वो सारे कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं और उनको चॉइस फिलिंग के दौरान सारे के सारे ऑप्शन मिलेंगे जो उन्होंने first round में फिल किए थे। इनमें से डिलीट कर सकते हैं, अल्टर चेंज कर सकते हैं और इसके बाद आप इसको फाइनल कर सकते हैं। वो कैंडिडेट भी एलिजिबल हैं जिनको first round में seat मिल गई थी और जिन्होंने ज्वाइन किया है और जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया है वो कैंडिडेट भी एलिजिबल हैं, लेकिन उनको जो अलॉटेड कॉलेज है उसके हायर वाले ऑप्शन मिलेंगे, यानी कि जो कॉलेज अलॉट हुई है उसके ऊपर वाले अप वाले सारे ऑप्शन मिलेंगे, डाउन वाले ऑप्शन उनको नहीं मिलेंगे। और इसमें जो इसकी result पब्लिशिंग की जो डेट रहेगी वो result पब्लिशिंग की seat अलॉटमेंट की नाइनटीन्थ नवंबर 22 रहेगी, लेकिन ये आगे पीछे आगे भी बढ़ सकती है क्योंकि अभी MCC का second राउंड का शेड्यूल एटीन्थ नवंबर तक रिपोर्टिंग है, तो इसके अकॉर्डिंग ये चेंज हो सकती है, एक दो दिन आगे भी हो सकती है। इसके बाद में इसमें fees, टोकन fees के बारे में सारी डिटेल्स दे रखी है, तो आप यहां से इसको रीड कर सकते हैं क्या कंडीशन रहेंगी second राउंड की। तो ये तो था Kerala स्टेट का शेड्यूल। जिन कैंडिडेट्स ने Kerala में registration कर रखा है वो admission लेना चाहते हैं तो वो इस निश्चित समय के दौरान अपनी चॉइसें फिल कर दें। इसके बाद में हम बात करते हैं Karnataka स्टेट के बारे में। तो Karnataka स्टेट का result आ चुका है। जिन कैंडिडेट्स ने Karnataka के लिए अप्लाई किया था वो अपना result चेक कर सकते हैं और जिन कैंडिडेट को seat अलॉट हो गई है उनको यहां पर अभी चॉइस एंट्री फिल करनी है। जिनको seat अलॉट नहीं हुई है first round में उसका तो अलग से शेड्यूल आएगा चॉइस फिलिंग का, अभी वो आया नहीं है, लेकिन जिन कैंडिडेट को seat अलॉट हो गई है उनका ये रिपोर्टिंग शेड्यूल भी आ गया है और उनको चॉइस एंट्री भी करना है। तो एक बार हम शेड्यूल देख लेते हैं इसमें। तो इसमें first round का result नाइन नाइन्थ अक्टूबर 22 को रिलीज हो गया था। इसके बाद में चॉइस एंट्री करनी है वो 11 नवंबर 22 से लेकर के 13 नवंबर 22 तक रात 12 बजे तक कर सकते हैं। चॉइस एंट्री क्या होती है और ये क्यों की जाती है, कौन-कौन से कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं, वो मैं आपको यहां बता देता हूं, जो 11 से 13 नवंबर 22 तक आपको करनी है। तो इसमें चॉइस के लिए चार ऑप्शन रखे गए हैं, choice number one, choice number two, choice number three और चॉइस नंबर फोर। ये सारे उन्हीं कैंडिडेट्स के लिए हैं जिनको seat अलॉट हो चुकी है। चॉइस वन उन कैंडिडेट को करना है जिनको Karnataka के first round में seat अलॉट हो चुकी है और वो counseling को यहीं एंड करना चाहते हैं, आगे फर्दर counseling में पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते। जो उनको कॉलेज अलॉट हो गई है उसमें वो admission लेकर के MBBS करना चाहते हैं, तो उनको चॉइस वन ऑप्शन यहां पर डालना है, तो वो आगे की counseling के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे। यानी कि अगर किसी कैंडिडेट को सेंट जॉन मिल गई है, किम्स मिल गई है, वो सोचते हैं कि आगे उनको अपग्रेड नहीं करना है, तो वो चॉइस वन भरे। चॉइस वन फिल करने के बाद में उनको fees डिपॉजिट करनी है ऑनलाइन। उसके बाद में केईए ऑफिस मल्लेश्वरम जाना है, उसके बाद में वहां ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट करने हैं और फर्दर कॉलेज में रिपोर्ट करनी है। ये चॉइस वन की कंडीशन में है और वो एक बार रिपोर्ट कर देंगे तो उनके लिए आगे के लिए counseling के लिए वो एलिजिबल नहीं रहेंगे। इसके बाद में चॉइस टू का ऑप्शन आता है। चॉइस टू के लिए वो कैंडिडेट्स चॉइस टू फिल कर सकते हैं जो अपग्रेड करना चाहते हैं और इस seat को भी रखना चाहते हैं, यानी कि first round में जो उनको seat मिली है उसको वो सेफ रखना चाहते हैं और second round में अपग्रेड करना चाहते हैं, तो उनको इस कंडीशन में सिर्फ ऑनलाइन ट्यूशन fees डिपॉजिट करनी है वन ईयर की, उसके बाद में कुछ भी नहीं करना। second round के लिए उनको पार्टिसिपेट करना है, कॉलेज फिल करना है, उसमें उनको seat मिलती है तो फिर डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट करना है मल्लेश्वरम में और फिर कॉलेज में रिपोर्ट करनी है। ये आगे का प्रोसीजर है। तो जो कैंडिडेट अपग्रेड करना चाहते हैं और first round में मिली seat को रखना चाहते हैं तो वो कैंडिडेट fees डिपॉजिट कर दें, चॉइस टू ऑप्शन उनको फिल करना है। चॉइस थ्री ऑप्शन के लिए वो कैंडिडेट्स चॉइस थ्री करेंगे जिनको seat अलॉट हो गई है Karnataka के first round में और वो ये seat नहीं लेना चाहते, आगे अपग्रेड करना चाहते हैं, मतलब कि आगे second round में पार्टिसिपेट तो करना चाहते हैं लेकिन ये seat नहीं रखना चाहते हैं, इस seat पर वो ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं, वो fees डिपॉजिट अभी नहीं करना चाहते हैं, तो ऐसे candidate choice three option fill कर दें। उनको second round की चॉइस फिल करते समय ये जो अलॉटेड कॉलेज है first round की ये विजिबल नहीं होगी, बाकी उनको सारी कॉलेजें विजिबल होंगी। एक बात मैं आपको एक और बता देता हूं, चॉइस वन जो कैंडिडेट करते हैं उनको तो second राउंड में कोई मौका नहीं मिलता, वो second राउंड के लिए एलिजिबल ही नहीं है। लेकिन जो चॉइस टू करते हैं अपग्रेड के लिए, उनको जो कॉलेज अलॉट हुई है, जो कॉलेज पर वो admission ले रहे हैं, उसके हायर वाले ऑप्शन मिलेंगे, यानी कि उसके ऊपर जो कॉलेज उसने फिल की है वो ऑप्शन मिलेंगे। तो मैंने वन का भी बता दिया है, चॉइस वन का, चॉइस टू का भी बता दिया है, चॉइस थ्री का भी बता दिया है। चॉइस थ्री आप अगर करेंगे तो आपको fees वगैरह कोई डिपॉजिट नहीं करनी है, डायरेक्ट आपको second राउंड में चॉइसें जो मिलेंगी, सभी चॉइसें मिलेंगी अलॉटेड कॉलेज को छोड़ के, उनको अल्टर चेंज कर सकते हैं। लेकिन आपकी seat जो second राउंड में मिली है वो सेफ नहीं है, वो किसी और कैंडिडेट को मिल जाएगी। ये चॉइस थ्री के लिए ऑप्शन है, क्योंकि आप तो उस seat से संतुष्ट ही नहीं है, fees आपने डिपॉजिट नहीं की है, तो वो seat आपको second राउंड में नहीं मिलेगी, शो नहीं होगी, बाकी सारी कॉलेज आपको second राउंड में शो होंगी। तो ये चॉइस थ्री के लिए ऑप्शन है। इसके बाद में चॉइस फोर उन कैंडिडेट को करना है जिनको कहीं अल, अलग जगह seat मिल गई है, दूसरे स्टेट में seat मिल गई है और कर्नाटका स्टेट में वो आगे पार्टिसिपेट करना ही नहीं चाहते, यहाँ से ही कर्नाटका स्टेट की counseling को क्यूट करना चाहते हैं, तो वो चॉइस फोर फिल कर दें। तो सभी चॉइसेस के बारे में मैंने आपको बता दिया है। तो अभी पेमेंट किन किन कैंडिडेट को करना है, जो कैंडिडेट चॉइस वन कर रहे हैं चूज और चॉइस टू कर रहे हैं, वन में मैंने आपको बता दिया कि सब कुछ यहीं कंप्लीट हो जाएगा आपका, चॉइस टू में आपको अपग्रेड करना है तो fees डिपॉजिट करनी है उसके लिए। तो ये 14 से 15 नवंबर 22 तक रहेगी, आप बैंक से ऑनलाइन fees डिपॉजिट कर सकते हैं इसमें। इसके बाद में जो चॉइस वन जिन कैंडिडेट्स ने दे रखा है उनको मल्लेश्वरम जाना है, डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट करना है और फिर कॉलेज में रिपोर्ट करनी है, तो ये 15 से 16 तक वो डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट कर दे। उसके बाद में अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड कर लें, अपना admission लेटर डाउनलोड कर लें और 15 से 16 नवंबर 22 तक कॉलेज में रिपोर्ट कर दें। जो रिपोर्टिंग की जो लास्ट डेट रहेगी वो सेवनटीन्थ नवंबर 22 रहेगी। ये सारा जो है वो चॉइस वन के लिए है। चॉइस टू को सिर्फ fees ही डिपॉजिट करनी है बैंक में दिए हुए समय पर। तो ये मैंने सारा शेड्यूल भी बता दिया आपको, सारी एलिजिबिलिटी भी समझा दी है कर्नाटका और केरला दोनों के बारे में। तो ये चॉइस एंट्री आप समय से करके अपने fees डिपॉजिट करके seat सिक्योर कर लें। तो ये कर्नाटका स्टेट और केरला स्टेट के लिए अपडेट था। इस चैनल को आपको सब्सक्राइब करके रखना है ताकि हर एक स्टेट की अपडेट आपको मिलती रहेगी यहाँ पर। इसके बाद में अगर ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, अदरवाइज डिसलाइक भी इसको कर सकते हैं आप। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।